हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में मैं आपको यह बताने जा रहा हूं कि कैसे आप अपने लावाज Z71 Android मॉइल फोन में आप पासवर्ड लॉग को आप डिसेबल कैसे कर सकते हैं आप अपने फोन से पासवर्ड लॉग को आप कैसे हटा सकते हैं तो यह मैं आपको इस वीडियो में आज जानकारी देने वाला हूं तो चलिए आपर जो हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने फोन में सेटिंग पेज ओपन करना है इसके बाद आपको जो नीचे की साइड में आना है और यहांप आपको जो है अपने फोन फोन इसे इसके राइट के लिए करेंगे स्क्राइब हो जाएगा यहाँ पर आप देख सकते हैं current screen lock यहाँ पे लिखा हुआ रहा है यानि कि पहले से आपका password lock यहाँ पे set हो रहा है तो आपको इसे करना क्या disable करने के लिए से first option पे select करना है नोन के option पे ठीक है इस तरीके से और आपको छोटे पेज आएगा इसमें आपको yes remove का button आपको select करना है यहाँ पर आप देख पाएंगे कि आपका जो है यह screen lock के नीचे non लिखा हुआ रहा है तो पहले यहाँ पर password लिखा हुआ रहा था आप यह non लिखा हुआ रहा है यानि कि आपकी जो password lock है वो आपके mobile phone से हट चुका है तो इस तरीके से यह आपकी setting जो disable हो जाती है अब मैं आपको बता जेता हूँ यह setting जो disable होने को काम कैसे करेगी आप जब भी अपने mobile phone की screen को off करेंगे और फिर screen को on करेंगे तो आपका mobile phone directly open हो जाएगा उसी page में जिस page में आपने last page में छोड़ा होगा अपने mobile phone में आपको setting page open करना है और सबसे उपर आपको search setting का यह option दिखाई देगा ठीक है इससे select करना है अब यहाँ पर आपको search bar में टाइप करना है screen lock तो आपको निचे की screen lock option शो हो जाएगा security के साथ लिखा हुआ इससे select करना है इससे होता किया है कि आपका mobile phone आपको directly screen lock की setting में आपको लेकर आजाएगा और हाइलाइट करेगा इस setting को इससे आप select करेंगे तो next page में आप जो इसे known के button पर select करके आप पासवार्ड लोग को easily disable कर पाएंगे तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका बता दिया इस setting को ढूड़ने का search कर गे